अवैध खनन को लेकर मशहूर बिल्हौर विधानसभा, जहां पर खुद पिछले दिनों विधायक राहुल बच्चा द्वारा अवैध खनन मौके पर ही पकड़वाया गया था, लेकिन उसके बाद भी प्रशासन खनन माफियाओं के आगे नतमस्तक ही दिख रहा है। बीती रात खनन माफियाओं ने एक ऐसा उदाहरण प्रस्तुत किया जो प्रशासन के ऊपर प्रश्न चिन्ह खड़ा करता है। एक ओर चौबेपुर थाने के अंतर्गत गुजरी पनकी नहर की पट्टी खनन माफियाओं ने रात को खोद डाली, वहीं दूसरी ओर चौबेपुर थाने के अंतर्गत ही राही पर्यटन केंद्र के बगल में पीएनसी द्वारा मिट्टी के कचरे का डंप लगाया गया है, जिससे रात में कई डंपर मिट्टी खनन माफिया चोरी कर ले गए हैं। जब हमारे संवाददाता द्वारा पीएनसी में एडमिन का कार्य देख रहे मनोज शर्मा से बात हुई तो उन्होंने बताया कि रात में कई डंपर मिट्टी चोरी हुई है, जिस पर पुलिस द्वारा अभी तक कोई कार्रवाई नहीं की गई है।
जी जी।
ये आप लोगों की मिट्टी आज चोरी हुई है राही के पास से?
हाँ मतलब रात में मलबा ले गए भर के हमारा।
आ, कि, कितना डंपर करीब गया है?
अब ये पता ना वो असल में है क्या वो मलबा हमने इकट्ठा कर दिया था वहां से किसी ने उठाया वो।
अच्छा आज रात की घटना है।
हाँ जो रात बीती है।
तो ये थाना चौबेपुर में आएगा ये?
हाँ थाना चौबेपुर में आएगा।
तो थाने थाने में कोई सूचना दी गई आपके द्वारा?
मैं सूचना अभी नहीं दी गई मैं जा रहा हूँ असल में रात में उठाया ये मैं थोड़ा कानपुर चलाया हूँ।
अच्छा जी।
हाँ।
लगभग कितने डंपर माल उठा होगा?
ये तो मुझे पता दस बीस सितंबर तो गया ही होगा।
दस बीस डंपर है।
ऐसे में सवाल ये है कि जिस वक्त रात में ये खनन माफिया सक्रिय होते हैं और जेसीबी व डंपर लगाकर मिट्टी चोरी करते हैं, उस वक्त थाने की फोर्स और रात में गश्त कर रहे पुलिस अधिकारियों की नजर आखिर इन पर क्यों नहीं पड़ती है।